Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 18th of March 2022. तो गाइज आज है तारीख 18 मार्च 2022 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले गाइज अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहां पर कनेक्ट होकर आप मुझसे अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो। और जैसा कि आप लोग को मालूम है ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर हम लोग डेली बेसिस पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स का डिस्कशन करते हैं, साथ ही साथ वन वर्ड क्वेश्चंस को भी देखते हैं। इसका मतलब आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनना है। फिर लास्ट में मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चंस को लगा दिया है, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। तो लास्ट में इसको सॉल्व करना, जिससे कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ मैं इन क्वेश्चंस को काफ़ी अच्छे से सॉल्व कर पाया हूँ। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों को हैप्पी होली और पूरे फेस्टिवल को मज़े से एंजॉय करो। थोड़ा सा समय है और एंजॉय करने के साथ साथ यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि थोड़ा बहुत टाइम निकाल लेना जिसमें आप लोग पढ़ाई कर सको, क्योंकि देखो मैंने भी टाइम निकाला और उसके बाद यहाँ पर पीपीटीज़ को बनाया, then उसके बाद वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, तो काफ़ी टाइम यहाँ पर लगा है। बट यहाँ पर क्या है, आप लोग भी ये काम कर लेना, थोड़ा सा टाइम निकालना, लगभग यहाँ पर एक घंटा निकाल सकते हो तो आप लोग ज़रूर निकालना, पढ़ाई करना, जिससे जो हैबिट है ना वो बनी रहेगी। फिर एंजॉयमेंट तो होता रहता है, बाकी मतलब कि आज जैसे कि आपने पढ़ाई करी तो आज एक घंटा कर लिया, बाकी टाइम एंजॉय कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर एंजॉयमेंट के साथ साथ थोड़ा बहुत यहाँ पर इसका भी ध्यान ज़रूर रखना। स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। यह हमारा आज का सबसे पहला आर्टिकल, लेकिन डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से वही बात बोलना चाहूँगा जो हमेशा बोलता हूँ। चाहो तो आप लोग साथ ही साथ नोट्स को प्रिपेयर कर सकते हो, अदरवाइज इस पूरे लेक्चर का पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद इसमें से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को निकालकर अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर लेना। तो पहला आर्टिकल ज़बरदस्त होने वाला है, कुछ नया सीखेंगे। यहाँ पर आप देख पाओगे न्यूज़ क्या है। न्यूज़ ये है कि जो यूक्रेनियन पुलिस है, इन्होंने रशिया के फोर्सेस के ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया है और वह इल्ज़ाम यह है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि रशिया ने फास्फोरस बॉम्ब अटैक किया है। तो डिस्कस करेंगे आखिरकार ये फास्फोरस बॉम्ब अटैक होता क्या है, प्लस फास्फोरस क्या है, ये इस बॉम्ब्स के क्या फीचर्स हैं, काफ़ी सारी बातें हम लोग यहाँ पर जानेंगे। तो पहले हम लोग देख लेते हैं ये खबर कहाँ से ली गई है। Indian Express का आपको ये आर्टिकल देखने को मिलेगा, Russia using Nazis flaming onion phosphorus bomb, ऐसा यहाँ पर यूक्रेन की तरफ से एक इल्ज़ाम लगाया गया है, जैसा आप लोगों ने यहाँ पर न्यूज़ देख ली है। देखो एक चीज़ और यहाँ पे मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ पे बोला गया जो ये फास्फोरस का बॉम्ब अटैक हुआ है ये कहाँ पर हुआ है, तो ये यूक्रेन के दो जो रीजन आपको देखने को मिलता है, लुहांस्क और दोनतेस्क यहाँ पर देखने को मिला है। तो लुहांस्क और दोनतेस्क दोनों को मिलाकर हम लोग दोनबास वाला रीजन बोलते हैं। लेकिन आपको पता होगा कि रिसेंटली रशिया ने इन दोनों ही पर्टिकुलर एरिया को एक अलग कंट्री का रिकग्निशन भी दे दिया है, यह हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा था।
आगे बढ़ते हैं, अब थोड़ा सा यहाँ पर डिटेलिंग देखते हैं क्या क्या यहाँ पर मुद्दा है। तो देखो जो इंटरनेशनल लॉ है, जो अंतर्राष्ट्रीय कानून है, उसके हिसाब से बात करें तो आप व्हाइट फॉस्फोरस जो बम है इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते, खासकर हैवी पॉपुलेटेड सिविलियन एरियाज के ऊपर। मतलब कोई मान लो एक ऐसी जगह है यहाँ पर बहुत सारे लोग रह रहे हैं, बहुत सारी लोग की यहाँ पर आबादी रहती है, तो आप लोग यहाँ पर इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक व्हाइट फॉस्फोरस के जो बॉम्ब्स है वो नहीं गिरा सकते, ऐसा यहाँ पर बोला गया। लेकिन इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक अगर हम बात करें तो जो खुला एरिया है, ओपन स्पेस है, यहाँ पर अलाउ है, आप यहाँ पर ये बॉम्बार्डिंग कर सकते हो, बट लेकिन आपको ध्यान रखना है आप पॉपुलेटेड वाले एरिया पे ये व्हाइट फॉस्फोरस की व्हाइट फॉस्फोरस की बॉम्बिंग नहीं कर सकते। डिस्कस करते हैं व्हाइट फॉस्फोरस है क्या। देखो जो व्हाइट फॉस्फोरस है ये कलरलेस भी देखने को मिलता है, प्लस व्हाइट भी देखने को मिलता है, प्लस येलो कलर का फॉस्फोरस भी देखने को मिलता है। आप लोग इसके बारे में ध्यान रखना। उसके साथ साथ क्या बोला गया, ये यहाँ पर आपको नेचुरली नहीं मिलता, इसको बनाया जाता है फॉस्फेट का रॉक इस्तेमाल करने के बाद। जो फॉस्फेट रॉक होती है इसका यूज करने के बाद हम लोग इसको मैन्युफैक्चर करते हैं। देन उसके बाद बोला गया ये जो फॉस्फोरस है बहुत ज़्यादा कंबस्टेबल होता है, इसका मतलब यह है कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट हो जाता है, आग पकड़ लेता है, चाहे कितना भी लो टेम्परेचर हो, टेन टू फिफ्टीन डिग्रीज का टेम्परेचर है, उसमें भी यहाँ पर ये आग पकड़ लेगा, तो ये अपने आप में एक डेंजरस सा देखने को मिलता है। और इसी के कंबस्टेबल नेचर की वजह से हर एक देश ने इसके ऊपर काफ़ी सारे रेगुलेशंस, काफ़ी सारे यहाँ पर रोक टोक लगा रखी है कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग को लेकर बहुत सारे आपको रेगुलेशन देखने को मिलेंगे, इसको हैंडल करने के लिए बहुत सारे रेगुलेशन देखने को मिलेंगे, तो बहुत आसान नहीं है इसको मैन्युफैक्चर करना, ऐसा हम लोग समझ सकते हैं। तो अभी यहाँ पर यूक्रेन की तरफ से इल्जाम लगाया गया कि हाँ रशिया ने इन्हीं व्हाइट फॉस्फोरस का इस्तेमाल किया और व्हाइट फॉस्फोरस बॉम्बिंग करी है यहाँ पर यूक्रेन के दो एरिया के अंदर। क्लियर हुआ? तो आपने यहाँ पर इस फॉस्फोरस के बारे में जाना। नाउ अब यहाँ पर इसके और भी आपको यूजेस देखने को मिलेंगे, वो क्या क्या है मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखो इसका मेजर मेन क्या होता है, इसका मेजर जो मकसद है वो ये होता है कि क्या हो, इस बॉम्ब का इस्तेमाल करके हम लोग एक थिक स्मोक क्रिएट कर दें, एक धुआं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा धुआं क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से जो मिलिट्री फोर्स है वो हाइड हो सकती है और अपने टारगेट्स को मार्क कर सकती है, टारगेट पर यहाँ पे हिट कर सकती है। तो इस प्रकार की चीज़ें नजर आती हैं। प्लस और भी जगह पर हम लोग फॉस्फोरस का इस्तेमाल करते हैं। आपने काफ़ी बार सुना होगा जो खाद होता है उसके अंदर भी फॉस्फोरस का इस्तेमाल होता है, या फिर जो फूड एडिटिव्स है वहां पर भी फॉस्फोरस का इस्तेमाल होता है, या फिर सफाई करने वाले बहुत सारे कंपाउंड्स होते हैं वहां पर भी फॉस्फोरस का इस्तेमाल होता है। प्लस उसके साथ साथ यहाँ पे बोला गया अगर हम लोग बात करें तो स्टार्टिंग में पहले जो पेस्टिसाइड्स वगैरह हुआ करते थे, फायर वर्क, जो फायर वर्क्स मतलब जो बॉम्ब वगैरह आप लोग जलाते हो दिवाली के ऊपर, तो उन सब चीज़ों के अंदर भी कहीं ना कहीं फॉस्फोरस का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। लेकिन बहुत सारे देशों ने फॉस्फोरस को बैन कर रखा है अलग अलग सेक्टर्स के अंदर, ऐसा भी आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक लिमिट के बाद बहुत ज़्यादा डिजास्ट्रस हो जाता है, जैसा हम लोगों ने अभी इस आर्टिकल के थ्रू पढ़ा।
देन अब यहाँ पर और चीज़ों के बारे में अगर हम लोग देखें, ये जो फॉस्फोरस है इसको organisation for the prohibition of chemical weapons के अंदर लिस्टेड नहीं किया गया है। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या हमको समझाता हूँ। आपने फॉस्फोरस के बारे में अच्छे से जान ली बातें। अब यहाँ पर आप लोग देखोगे तो एक ऑर्गेनाइजेशन है, organisation for the prohibition of chemical weapons. इस ऑर्गेनाइजेशन का मेजर मकसद यह है कि जो भी केमिकल वेपन्स होते हैं, यानी कि जो भी यहाँ पर केमिकली बनाए हुए बॉम्ब हैं या फिर कुछ जहरीली गैसेस हैं, उनका इस्तेमाल करके लोगों की जान ली जाती है। तो यहाँ पर जो ये केमिकल वेपन्स हैं इनको बनाने से रोकती है ये वाली ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग ओपीसीडब्ल्यू बोलते हैं। तो इसके अंदर अलग अलग लिस्ट बनाई गई है, जहां पर आप कह सकते हो तीन लिस्ट मेंटेन है। तीनों के अंदर ये बता रखा है कि हाँ भाई यहाँ पर ये जो केमिकल वेपन्स हैं इसको आप लोग यूज नहीं कर सकते, लेकिन इसमें फॉस्फोरस का नाम नहीं है। जो व्हाइट फॉस्फोरस है इसका कहीं से कहीं तक नाम नहीं देखने को मिलेगा केमिकल वेपन्स के अंदर। तो एक बहुत बड़ी चीज आपको ये देखने को मिल जाएगी, डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है क्या फॉस्फोरस का नाम लिस्ट में है ओपीसीडब्ल्यू के, तो नहीं है, ध्यान रखना। उसके साथ साथ यहाँ पर फॉस्फोरस से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। अगर हम लोग इस फॉस्फोरस के बॉम्ब्स का इस्तेमाल करते हैं तो इससे काफ़ी इंजरीज क्रिएट हो सकती हैं। दो तरीके की इंजरी हो सकती हैं, जैसे बर्न इंजरी यानी शरीर जल सकता है, प्लस यहाँ पर उसको इनहेल करने से, सूंघने से भी यहाँ पर काफ़ी बीमारियाँ हो सकती हैं। या आप देख पाओगे यहाँ पर इस व्यक्ति की जो ये बॉडी है ये कहीं ना कहीं फॉस्फोरस से जली हुई है, ठीक है। आप इमेजेस देख पाओगे गूगल के ऊपर, और ऐसे ही और भी बहुत सारे इमेजेस आपको मिल जाएंगे जो कि बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है, जिसको आप लोग देख नहीं पाओगे, ठीक है। तो एग्जैक्टली यहाँ पर फॉस्फोरस से इतनी सारी चीज़ें, इतना सारा यहाँ पर डिजास्टर क्रिएट किया जा सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। अभी हमने बात करी थी एक चीज के बारे में, ठीक है, वो क्या था, ओपीसीडब्ल्यू। ओपीसीडब्ल्यू का मतलब है organisation for the prohibition of chemical weapons. Chemical weapons के ऊपर रोक लगाने के लिए इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया है। तो हम लोग अब यहाँ पर प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से जान लेते हैं केमिकल वेपन्स होते क्या हैं। देखो जो केमिकल वेपन है इसके अंदर भी यहाँ पर एक केमिकल का इस्तेमाल होता है, और केमिकल का इस्तेमाल करने के साथ साथ यहाँ पर बहुत सारी जहरीली गैसेस होती हैं, उसको यहाँ पर किसी भी एरिया के ऊपर अटैक किया जाता है, और अटैक करने से यहाँ पर उस जहरीली गैसेस की वजह से बहुत सारे लोगों की जान चली जाती है। वो हमारा सिंपल सी है, केमिकल वेपन कहलाता है। जो यहाँ पर ये बॉम्ब्स हैं, कुछ और डिवाइसेस और भी बहुत सारे इक्विपमेंट्स हैं जिनको स्पेशली डिजाइन किया जाता है, टॉक्सिक केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है, और फिर यहाँ पर उन्हीं को हम लोग केमिकल वेपन्स बोलते हैं। सिंपल सी बात है, जिसके अंदर केमिकल का इस्तेमाल होगा वो केमिकल वेपन्स कहलाएंगे। तो ये तो हमने इन चीज़ों के बारे में बात करी। अब देखते हैं दुनिया भर का जो डेटा है। देखो होता क्या है, केमिकल वेपन्स को रोकने के लिए हमारे पास बहुत सारी अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस देखने को मिलती हैं, बहुत सारे कन्वेंशंस हैं। लेकिन अगर हम लोग बात करें तो एक कन्वेंशन है केमिकल वेपन कन्वेंशन। ये बेसिकली एक मल्टीलेटरल ट्रीटी है। बहुत सारे देशों ने इस ट्रीटी को साइन कर रखा है और इस ट्रीटी को साइन करने के साथ साथ अपने देश में केमिकल वेपन्स को उन्होंने बैन कर दिया है, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें ये जो ट्रीटी है इसकी स्टार्टिंग हो गई थी 1980 में, और साथ ही साथ यहाँ पर जो कन्वेंशन है इसको ड्राफ्ट किया गया था सितंबर 1992 के अंदर, फिर इसको साइन किया गया जनवरी 1993 में, देन उसके बाद ये प्रॉपरली काम करने लगा 1997 से। और इस कन्वेंशन का मेजर मकसद यह है कि जो भी देश साइन कर रहा है इस कन्वेंशन को, तो वो क्या करेगा, अपने देश में अगर केमिकल वेपन्स वहां पर मौजूद है तो उसको डिस्ट्रॉय कर दे, उसको फेंक दे, उसको त्याग दे। केमिकल वेपन्स कहीं से कहीं तक यूज नहीं होना चाहिए उस देश के अंदर जो कि यहाँ पर इस पर्टिकुलर ट्रीटी को साइन कर लेगा। और इंडिया ने क्या साइन किया है, तो बिल्कुल यहाँ पर इंडिया ने भी इस ट्रीटी को साइन कर लिया था जनवरी 1993 के अंदर, आपको ध्यान रखना है। क्लियर हुआ? तो ये छोटी सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। तो हमने केमिकल वेपन कन्वेंशन के बारे में बात करा, प्लस केमिकल वेपन्स को रोकने के लिए इस कन्वेंशन के साथ साथ और भी दूसरे कन्वेंशन हैं, वो क्या क्या है उसको हम डिस्कस करते हैं, और भी ग्रुप्स देखने को मिलते हैं, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। एक कन्वेंशन है स्टॉकहोम कन्वेंशन, ये भी यहाँ पर एक ग्लोबल ट्रीटी है, दुनिया भर की कंट्रीज ने यहाँ पर इसको साइन कर रखा है। अब इसमें क्या मकसद है, इसका मकसद यह है कि जो ह्यूमन हेल्थ है, मानव की जो हेल्थ है उसको बचाने का काम करता है, प्लस एनवायरनमेंट को बचाता है अलग अलग ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट से। तो जो भी कंट्रीज को साइन साइन करती हैं बेसिकली वो यहाँ पर ह्यूमन हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के ऊपर पूरी तरह से फोकस करती हैं और एनवायरनमेंट को पोल्यूशन से बचाने के ऊपर फोकस करती हैं। साथ ही साथ इसी को देखते हुए ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी जो है इसको लाया गया था। और यहाँ पर भी एक तरीका है ये बेसिकली जिसमें यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज को यहाँ पर बताते हैं कि किस प्रकार से आपको यहाँ पर एक कन्वेंशन को इंप्लीमेंट करना है, डेवलपिंग कंट्रीज को असिस्ट किया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया ग्रुप है, मतलब ये तो कन्वेंशन हुआ, इस कन्वेंशन के साथ साथ आपको एक ग्रुप भी देखने को मिलता है जो कि कहीं ना कहीं केमिकल वेपन्स को रोकने के ऊपर बात करता है, वो है ऑस्ट्रेलिया ग्रुप। ऑस्ट्रेलिया ग्रुप क्या है, एक जानबूझकर बनाया हुआ इनफॉर्मल आपको ग्रुप देखने को मिलेगा। ये क्या करता है, इसके अंदर आपको 42 कंट्रीज देखने को मिलेंगी जिसमें यूरोपियन यूनियन पूरा है। तो इन सब का मेजर मकसद यह है कि जो केमिकल और बायोलॉजिकल वेपन्स हैं, केमिकल वेपन्स आप समझ गए जहां पर बहुत सारे जहरीली गैसेस का इस्तेमाल हो रहा है, और बायोलॉजिकल वेपन्स कौन से हैं जहां पर एक तरीके से आप कह सकते हो इस बम की वजह से क्या होता है, बीमारियों को फैलाया जाता है। तो केमिकल वेपन्स, बायोलॉजिकल वेपन्स को रोक लगाने के लिए यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ग्रुप है। अब इस ग्रुप के अंदर मेजर मकसद यह है कि जो ये केमिकल और बायोलॉजिकल एजेंट्स हैं इनको एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने से पूरी तरह से रोका जाए, इनकी सप्लाई के ऊपर रोक लगाई जाए। तो इसके लिए ऑस्ट्रेलिया ग्रुप काम करता है। तो ये अलग अलग कन्वेंशन और ग्रुप्स हैं जिसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। आई होप आप लोगों को काफी अच्छे से इस पूरे आर्टिकल के बारे में अच्छे से सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं। बाकी मैंने आप लोगों को अभी एक चीज और बताई थी, देखो ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ओपीसीडब्ल्यू के बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है, organisation for the prohibition of chemical weapons. Chemical weapons क्या होते हैं हमने उसको समझ लिया, कौन कौन से कन्वेंशन है उसको समझ लिया, और केमिकल वेपन्स के ऊपर रोक लगाने के लिए एक पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन है, इसके बारे में भी आपको जानना जरूरी है। तो बेसिकली एक ये इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको बनाया गया था केमिकल वेपन्स कन्वेंशन 1997 के थ्रू, और इसका भी मेजर मकसद यही है कि हम लोग केमिकल वेपन्स को पूरी तरह से रद्द कर दें और यहाँ पर इसका कहीं से कहीं तक यूज ना हो, और इसीलिए यह ऑर्गेनाइजेशन काम करता है। और इसी काम की वजह से इस ऑर्गेनाइजेशन को 2003 में नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया था, क्योंकि इसने केमिकल वेपन्स को दुनिया भर से कम करने में एक बहुत ज़बरदस्त काम किया है। फिर इसके पावर्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो OPCW जो है ये यहाँ पर बहुत सारी इंस्पेक्शन वगैरह करता है। प्लस यहाँ पर जो भी स्टेट्स यानी जिन्होंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस को साइन कर रखा है, जो भी इसके मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे, वो सब यहाँ पर आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं उनके ऊपर इंस्पेक्शन वगैरह किया जाता है और उनके ऊपर पूरी तरह से ध्यान रखा जाता है कि वो केमिकल ये जो कन्वेंशन है इसको ना तोड़ सकें। कन्वेंशन क्या है वो मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता ही चुका हूँ केमिकल वेपन कन्वेंशन के बारे में। इसका मेजर मकसद यही है कि जो केमिकल वेपन्स है इसको डेवलप करने से रोका जाए, इसको प्रोड्यूस करने से रोका जाए, इसको खरीदना या इकट्ठा करने से रोका जाए, इसका ट्रांसफर नहीं होना चाहिए। तो हर प्रकार से रोक लगाने के बारे में चर्चा की जाती है केमिकल वेपन्स को लेकर। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले फटाफट वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि लाइक करना भूल जाते हो तो हमने आज का टारगेट रख रखा है अपना टू के प्लस लाइक्स का, तो आपको याद दिला रहा हूँ, आप फटाफट यहाँ पर 2000 लाइक्स जो है इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर पहुंचा देना। तो हमारा पहला आर्टिकल तो हुआ समाप्त। आते हैं सेकंड आर्टिकल की तरफ। ये कोई आर्टिकल नहीं है, एक छोटी सी न्यूज़ है, क्योंकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेज को बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि आपकी डिमांड थी कि यहाँ इंपॉर्टेंट डेज को कवर कर दिया करो, तो एक जो भी यहाँ पर डे है उसको हम लोग कवर कर लेते हैं। तो 18 मार्च को वैसे तो हमारी होली है, उसके साथ साथ एक और डे है, एक और दिन है वो है वर्ल्ड स्लीप डे, ठीक है। तो 18 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे है, हर साल 18 मार्च को नहीं होता है, ध्यान रखना है आपको। अगर हम लोग 2022 की बात करें तो 2022 को 18 मार्च को हो रहा है। तो हर साल कौन सी तारीख को होता है? तो हर साल यहाँ पर मार्च के तीसरे फ्राइडे में देखने को मिलता है, आप लोग ऐसा कह सकते हो, ठीक है। पीपल जो है दुनिया भर में यहाँ पर इसको सेलिब्रेट करते हैं और मार्च के थर्ड फ्राइडे पर यह पूरी तरह से दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। इस साल ये मार्च 18 को पड़ा है, ठीक है, इस साल ये 18 मार्च को पड़ा है, ध्यान रखना। बहुत सारे देशों के अंदर माना जाता है कि जो ये स्लीपिंग है यानी जो सोना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बॉडी को रेस्ट मिलता है और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे लाइफ के अंदर। और अगर यहाँ पर कोई अच्छे से नहीं सो पा रहा है, उसकी सोने में काफ़ी हद तक कमी है, तो लैक ऑफ स्लीप की वजह से बहुत सारी हेल्थ इश्यूज क्रिएट होते हैं, बहुत सारी बीमारियां यहाँ पर बॉडी के अंदर डेवलप होने लगती हैं, खासकर ब्रेन रिलेटेड प्रॉब्लम्स डेवलप होने लगती हैं। उसके साथ साथ यहाँ पर ये जो दिन है इसका मेजर मकसद क्या है? अवेयरनेस फैलाना, ठीक है, मतलब जागरूक करना लोगों को स्लीप के बारे में, इसके इंपॉर्टेंस के बारे में बताना कि भाई यहाँ पर स्लीप कितनी ज़्यादा ज़रूरी है। और ध्यान रखना ऐसा भी नहीं है कि हाँ यार मुझे नौ घंटे की स्लीप चाहिए, देखो six to seven to eight hours मतलब छः सात आठ घंटे मिल रही है तो ज़्यादा बेटर है। और मैं तो ये कहूँगा इंसान के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि अगर हम लोग बात करें तो जो क्वालिटी स्लीप है वो मैटर करती है, ठीक है, क्वालिटी स्लीप मैटर ज़्यादा करती है ओवर द क्वांटिटी. तो ज़रूरी नहीं है कि आप लोग यहाँ पर दस घंटे बारह घंटे सो गए तो ज़्यादा हेल्दी रहोगे। दस बारह घंटे सोने के बाद भी यहाँ पर बहुत सारे लोग मतलब झूले पड़े रहते हैं पूरे दिन भर। तो यहाँ पर क्या है, क्वालिटी स्लीप के ऊपर क्वालिटी स्लीप के ऊपर थोड़ा सा काम करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। आप लोग यहाँ पर विश्वास नहीं कर पाओगे, लेकिन मैं अभी भी लगभग यहाँ पर पिछले डेढ़ साल से साढ़े पाँच से छः घंटे की नींद ले रहा हूँ।
लेकिन यहाँ पर फिर भी प्रॉपरली काम कर पा रहा हूँ। लेकिन कभी कभी ज़्यादा हो जाता है तो यहाँ पर थोड़ा सा रेस्ट लेना पड़ता है, क्योंकि बॉडी को ऑब्वियसली बात है, आपके ब्रेन को थोड़ा सा रेस्ट की ज़रूरत होती है। लेकिन यहाँ पर इसको आप कैसे कर सकते हो पता है, इसको आप यहाँ पर मैनेज कर सकते हो। आप जो फ़ोन का यूजेज है ना उसको कम कर दो, जो आप ये स्क्रीन चला रहे हो इसको बहुत ज़्यादा कम कर दो। होता क्या है, बहुत सारे लोग यहाँ पर मेरे पास इंस्टाग्राम पर बहुत सारे मैसेजेस भी आते हैं मतलब इस चीज़ को लेकर, सर मेरे को फ़ोन एडिक्शन हो गया, सोशल मीडिया से एडिक्शन हो गया, तो भाई सोशल मीडिया को डिलीट कर दो, ठीक है, उससे थोड़ा सा दूर रहो, वो यहाँ पर अफेक्ट करेगा भी। तो बहुत सारे लोग यहाँ पर रात में काफ़ी देर तक सोते हैं, तो रात में ज़्यादा देर तक सोने की आदत में डालो, रात में जल्दी सो जाओगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। जल्दी सो, जल्दी उठो, आपके पास ज़्यादा टाइम रहेगा दिन में, काफ़ी कुछ प्रोडक्टिव कर पाओगे। सुबह उठो, प्लानिंग करो कि हाँ मुझे ये काम करना है। देखो प्लानिंग नहीं होगी तो कुछ नहीं हो पाएगा। सुबह उठने के बाद जैसे मेरा काम है कि हाँ मुझे यहाँ पर अपने वीडियोस प्रिपेयर करना है, ये ये पढ़ना है, प्लस ये काम करना है, प्लस मुझे उधर का काम करना है, तो मेरे पास जो भी काम है मैं उन सब की प्लानिंग करूँगा, ठीक है। भले ही दस से पंद्रह मिनट लगे, काम हो जाएगा, फिर उसके बाद रात में सोने से पहले उसको इंप्लीमेंट करो। तो ये चीज़ें मतलब लाइफ में काफ़ी सारी बदलाव लेकर आती हैं, और खासकर छोटे छोटे स्टेप। ऐसा नहीं है कि पहले दिन से ही एक बहुत बड़ा कदम उठाना लगो कि हाँ आज मैं यहाँ पर ये सारी किताबें ख़त्म कर दूंगा, ये चैप्टर ख़त्म कर दूंगा, ऐसा नहीं, क्योंकि वो हो नहीं पाएगा ना, तो एक डीमोटिवेशन सा निकल कर आता है बॉडी के अंदर से, अबे यार पहला दिन तो और पहले दिन ये हो गया। छोटा सा गोल रखोगे पूरा हो जाएगा, कुछ एक्स्ट्रा करोगे उसके अलावा तो यहाँ पर और ज़्यादा खुशी मिलेगी। ये यहाँ पर ट्राई करके देखना। चलो वैसे मैं बातें करता नहीं हूँ ज़्यादा वीडियोज़ के अंदर, आपको पता होगा, लेकिन आज जो है मैंने यहाँ पर बोल दिया, फिलहाल कोई बात नहीं। आई होप आप लोगों को ये हेल्प करेगा आपकी लाइफ के अंदर। फिलहाल यहाँ पर ये वाला जो आर्टिकल है, जो दूसरी न्यूज़ है, ये बात करती है एक स्कीम के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसका आप लोग एसए में इस्तेमाल कर सकते हो, जीएस पेपर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो और प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन बन सकता है, तो ज़बरदस्त आर्टिकल है। सिक्किम सरकार ने यहाँ पर अनाउंस कर दिया बाहिनी स्कीम को, तो डिस्कस करेंगे बाहिनी स्कीम क्या है। खासकर ये स्कूल गर्ल की हेल्थ को लेकर बहुत ज़्यादा बढ़िया बदलाव लेकर आने वाला है। Indian Express का आर्टिकल अगेन आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो सिक्किम ने प्लान किया है कि ये जो स्कीम है ये सैनिटरी पैड से रिलेटेड है, तो बाहिनी स्कीम चलाई जाएगी सारे गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर। सारे गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो ये स्कूल गर्ल है इनको सैनिटरी पैड्स प्रोवाइड करवाए जाएंगे। क्लियर हुआ? सैनिटरी नैपकिन्स जो होते हैं बेसिकली वो प्रोवाइड करवाए जाएंगे और वो वेंडिंग मशीन के माध्यम से दिए जाएंगे। वेंडिंग मशीन इंस्टॉल करी जाएगी। डिस्कस करेंगे डिटेल में कि आखिरकार ये कैसे वर्क करने वाला है। तो बाहिनी स्कीम की जब हम बात करते हैं तो पहली चीज़ यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए वो इसका ऑब्जेक्टिव। तो पहला ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यह है इस स्कीम का, वो यह है कि भाई हम लोग क्या कर सकें, फ्री सैनिटरी पैड्स को प्रोवाइड करवा सकें। जो भी यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूल्स देखने को मिलते हैं पूरे सिक्किम के अंदर, वहां पर ये क्या करेंगे, फ्री सैनिटरी पैड्स को देंगे, ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव है। और मेजर मकसद यहाँ पर क्या है, मेजर मकसद यह है कि देखो हंड्रेड परसेंट तक फ्री और सेफ सैनिटरी पैड्स को प्रोवाइड करवाने का इनका मकसद है। गवर्नमेंट जो स्कूल्स हैं, खासकर गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर जो लड़कियां जा रही हैं, पढ़ाई कर रही हैं, तो उनको यहाँ पर यह पैड्स प्रोवाइड करवाने का एक मेजर मकसद रखा गया है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है, इसी आ, मतलब इसी कमी की वजह से, क्योंकि कहीं कहीं पर स्कूल्स में इस चीज़ें फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है बहुत सारे स्कूल्स में, तो इसी की वजह से क्या होता है, गर्ल्स जो है वो ड्रॉप आउट कर लेती हैं स्कूल से। तो ये चीज़ें कभी नहीं होनी चाहिए। तो गर्ल्स का ड्रॉप आउट रोकने के लिए एक बहुत बड़ा ये एक तरीके से स्टेप उठाया गया है। क्लियर हुआ? तो बाहिनी स्कीम के बारे में अगर हम लोग और बात करें तो इसका मेजर मकसद है कि हम लोग एक बड़े ऑडियंस को टारगेट करें। देखो जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वगैरह हैं इनको चलाए जाएंगे, टीचर्स को ये ट्रेनिंग दी जाएगी, काउंसलर्स होंगे उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, ताकि वो और भी ज़्यादा स्टूडेंट्स तक इस इन्फॉर्मेशन को फैला सकें। यहाँ पर हमारा जो विजन है वो यह है कि जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर पूरी तरह से इन्फॉर्मेशन के ऊपर ध्यान दें, ठीक है। स्टूडेंट्स क्या करें, इस इन्फॉर्मेशन को लेने के बाद अपनी कम्युनिटी के अंदर उस पूरे इन्फॉर्मेशन को फैला दें और सबके पास तक ये चीज़ें पहुंचाएं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर साथ ही साथ यहाँ पर क्या होगा, इस पूरे स्कीम के अंदर हम लोग इंसिनरेटर्स को इंस्टॉल करने वाले हैं। देखो इंसिनरेटर्स को इंस्टॉल किया जाएगा, साथ ही साथ वेंडिंग मशीन को इंस्टॉल किया जाएगा। इसका मतलब, इसका मतलब देखो पहले तो आपको वेंडिंग मशीन ऐसे देखने को मिलती है। देखो यहाँ पर पेन रखे हुए हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको कैलकुलेटर देखने को मिलेगा, बहुत सारा सामान देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप लोग इसका इस्तेमाल करके, इस मशीन का इस्तेमाल करके ये काम कर सकते हो, अपने निकाल सकते हो इसमें से जो भी सामान आपको मिल सकता है। तो इस प्रकार की मशीन, इसको हम लोग बोलते हैं वेंडिंग मशीन। ये एक एग्जाम्पल है। तो क्या होगा, स्कूल के अंदर जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं सिक्किम के अंदर, वहाँ पर इस वेंडिंग मशीन को लगाया जाएगा। इस वेंडिंग मशीन के अंदर यहाँ पर सैनिटरी पैड्स होंगे जिसको यहाँ पर यूज़ कर सकती हैं कौन, जो स्कूल गर्ल्स हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अगर हमें यहाँ पर इसको एक तरीके से डस्टबिन करना है तो कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये क्या होगा, जो नैपकिन्स है इसको आपको ड्रॉप करना होगा यहाँ पर एक पूरे, ये इसको हम लोग बोलते हैं इंसिनरेटर, ठीक है। इंसिनरेटर क्या है आप लोग देख पाओगे, ये जो इंसिनरेटर मैंने वर्ड बोला है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्या होगा, इसमें एक डोर लगा हुआ है, जैसा आप लोग देख पा रहे हो डोर का हैंडल है। इस डोर को ओपन करना है। डोर को ओपन करने के बाद जो भी यहाँ पर यूज्ड पैड होगा, यहाँ पे आपको दिखा लिखा हुआ दिख रहा होगा, जो यूज्ड नैपकिन है उसको आप लोग यहाँ पर इसके अंदर ड्रॉप कर सकते हो और इस डोर को बंद कर सकते हो। तो यहाँ पर पूरी तरह से हाइजीन के ऊपर ध्यान रखने के ऊपर फोकस लिया गया है। क्लियर हुआ। फिर और क्या बताया गया, देखो यहाँ पर एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट बेस्ड कोलेब्रेशन किया गया है। मतलब ये जो स्कीम है, इस स्कीम का मेजर मकसद यहाँ पर आपने समझ लिया, लेकिन एक एक्सपेरिमेंट के ऊपर काम किया जा रहा है। एक्सपेरिमेंट यहाँ पर ऑलरेडी हो चुका है। 2018 के अंदर सरकार ने कोलेब्रेशन किया था सुलभ इंटरनेशनल के साथ, जहां पर वेंडिंग मशीन्स को इंस्टॉल किया गया था कुछ स्कूल्स के अंदर, जो कि सक्सेसफुली आगे बढ़ पाया था। इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए अभी सिक्किम के अंदर ये स्टेप उठाया जा रहा है, ठीक है। तो बाहिनी स्कीम क्या है मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि सिक्किम सरकार इसको लाने के बारे में चर्चा करती है। इसके अंदर क्या है, वेंडिंग मशीन्स को लगाया जाएगा, वो मैंने आपको बता दिया है। यहाँ पर क्लास नाइन टू ट्वेल्थ गर्ल्स के लिए काफ़ी हद तक हेल्पफुल ये रहने वाला है। इसका पर्पज़ यह है हंड्रेड परसेंट फ्री और सेफ सैनिटरी पैड्स को यहाँ पर प्रोवाइड करवाया जाए। जो यहाँ पर आप कह सकते हो गर्ल्स हैं उनकी मेंस्ट्रुअल हेल्थ के ऊपर ध्यान रखा जाए। और इस स्कीम का मेजर मकसद ये भी है कि जो गर्ल्स हैं वो खासकर जो मतलब कि ड्रॉप आउट कर लेती है स्कूल से, वो ना हो पाए। सिक्किम स्टेट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख पाओगे ये उसके बारे में मेंशन आपको देखने को मिलेगा। तो अगर उसके बाद यहाँ पे बात करें जो ये बाहिनी स्कीम है, इसका बजटरी सपोर्ट क्या है, ये जो स्कीम है ये हमारे बजट का पार्ट है, इसको प्रॉपर फंडिंग मिलती रहेगी और यहाँ पर पैसा आता रहेगा। इस ये जो स्कीम है इसको हम अच्छे से इंप्लीमेंट करते रहेंगे। कवरेज के बारे में बात करें तो जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं सिक्किम के अंदर, वहां सभी जगह पर इस मशीन को लगाया जाएगा, वेंडिंग मशीन्स को लगाया जाएगा। और यहां पर बोला जा रहा है लगभग 18,665 एडोलेसेंट गर्ल्स आपको देखने को मिलेंगी जो कि सिक्किम के सरकारी स्कूलों में पढ़ती हैं, तो उनको काफ़ी बड़ी मदद मिलने वाली है थ्रू आउट दिस स्कीम.
उसके साथ साथ एक दूसरा क्वेश्चन दिमाग में आएगा कि हम लोग को इतनी ज़्यादा ज़रूरत क्यों पड़ गई इस स्कीम की। तो यहाँ पर सबसे बड़ी ज़रूरत है एक्सेस के तौर पर। मतलब क्या है, जो ये सैनिटरी नैपकिन्स हैं इनका एक्सेस बहुत ज़्यादा मुश्किल है, खासकर जो रूरल सिक्किम आपको देखने को मिलेगा वहाँ पर ये जो रिमोट एरियाज आपको देखने को मिल जाएंगे, गांव वाला एरियाज आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पर जगह थोड़ी डिफिकल्ट टेरेन है, वहाँ पर सही सा लैंड आपको देखने को मिलेगा नहीं, तो प्रॉपर वहाँ पर सप्लाई नहीं हो पाती है इन नैपकिन्स की। तो ये एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो इसी की वजह से जो वहाँ पर स्कूल्स देखने को मिलेंगे उनमें यहाँ पर ये फैसिलिटीज़ हम लोग प्रोवाइड करवाएंगे। तो पहली ज़रूरत क्या है, हमने इसको समझ लिया। दूसरी ज़रूरत क्या है कि देखो इसी कमी की वजह से क्या हो रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ड्रॉप आउट कर रहे हैं सिक्किम के अंदर। अगर हम लोग बात करें दोनों बॉयज़ गर्ल्स सिमिलर, यहाँ पर हम लोग बात करें ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा देखने को मिला है, हालांकि गर्ल्स का ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा हो चुका है खासकर इसी, इसी कारण की वजह से। तो इसके लिए भी ज़रूरत है कि हम लोग ये स्टेप उठाएं। फिर उसके बाद यहाँ पर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि जो सैनिटरी नैपकिन है वो चलो जैसे तैसे मिलता भी है तो वो क्वालिटी वाला मिलता नहीं है। यहाँ पर सैनिटरी मैड्स जो है, जो भी ये पैड्स आपको देखने को मिलेंगे ये क्वालिटी वाले होते नहीं हैं, तो इसकी वजह से भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। तो बहुत सारी कंपनीज हैं यहाँ पर जो लोकली इनको प्रोड्यूस करती हैं जिनकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। तो यहाँ पर क्या है, सरकार ये काम करने वाली है जहाँ पर एक क्वालिटी नैपकिन्स को ये प्रोवाइड करवाने के ऊपर फोकस रखेगी। I hope आप लोग को यहाँ पर ये सेकेंड आर्टिकल भी काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है। चलो आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट न्यूज़ हमारे पास क्या है, न्यूज़ यह है कि यूएस ने अप्रूव किया है 200 मिलियन डॉलर्स के आर्म्स पैकेज को फॉर यूक्रेन। तो यूक्रेन को यहाँ पर कुछ सामान देने वाले हैं और US basically US made Stinger missiles देने वाला है। ये बहुत पॉपुलर आर्टिकल हुआ है। यहाँ पर यूएस स्ट्रिंगर मिसाइल बेसिकली एक यहाँ पर आप कह सकते हो पोर्टेबल मिसाइल सिस्टम है, जो यहाँ पर इस व्यक्ति ने पोर्टेबल मिसाइल सिस्टम लिया है, इसी को हम लोग बोलते हैं यहाँ पर स्टिंगर मिसाइल। ठीक है, मतलब कि ये अलग अलग कंट्री का अलग अलग मिसाइल लॉन्च किया गया, अलग अलग नाम होते हैं। तो द हिंदू के एक्सप्लेनर सेक्शन पर यह आर्टिकल आया था जहां पे हमने डिस्कस नहीं किया था, इसी वजह से इस आर्टिकल को मैंने लिया। काफी शानदार आर्टिकल है, एक एक करके इन्फॉर्मेशन को हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहली बार ये मनपड है क्या, इसको हम लोग मनपड बोल लेंगे। मनपड का मतलब है man made portal air defence system, जो मतलब ये जो सिस्टम आपको देखने को मिला है पोर्टेबल सिस्टम, इसको इधर से उधर लेकर चला जा सकता है, इसी को मनपड यहाँ पर बोला गया है। इसको हम लोग मनपड के <laughs> क्या कहते चलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो मनपड क्या है मैंने आप लोगों को बता दिया, जिस जो कि आज के टाइम पर यूक्रेन को दिए जा रहे हैं। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने अप्रूव किया है 200 मिलियन डॉलर के ये आर्म्स पैकेज को अप्रूव किया गया यूक्रेन के लिए, जहां पर यूएस का बनाया हुआ स्टिंगर मिसाइल, स्टिंगर मिसाइल यही वाला यहाँ पर ये पोर्टेबल वाला मिसाइल देखने को मिलता है, तो यूएस ये वाला मिसाइल भी देने वाला है। ये एक प्रकार का शोल्डर फायर्ड मिसाइल है। शोल्डर फायर्ड मतलब इस प्रकार से एक व्यक्ति जो है अपने कंधे पे रखकर इसका अच्छे से यूज कर सकता है। क्लियर हुआ? तो यहां पर आप लोग एक बार पिक्चर और देख सकते हो, यही यहां पर आपको मनपट देखने को मिलेगा। मनपट की एक बार और फुल फॉर्म बता देता हूं, यह है man portable air defence system, आपको ये देखने को मिल जाता है। ठीक है, तो मैन से एम ए एन मैन, उसके बाद पोर्टेबल एयर डिफेंस सिस्टम देखने को मिल जाता है। ये इस प्रकार से आपको ये देखने को मिलेगा। अब अगर हम लोग बात करें इस सिस्टम के बारे में थोड़े से डिटेल में, तो ये जो man portable air defence system है ये यहाँ पर शॉर्ट रेंज का होता है, मतलब आप थोड़ा मतलब अगर आप लोग थोड़ी दूरी के लिए, ज़्यादा दूरी के लिए ले रहे हो तो यहाँ पर ये सूटेबल नहीं रहेगा। अगर शॉर्ट रेंज के लिए थोड़ा थोड़ी दूरी पर, थोड़ी कम दूरी पर आपको अटैक करना है तो आप बेहद इसका इस्तेमाल कर सकते हो। शॉर्ट रेंज होगा, वजन ज़्यादा हल ज़्यादा यहाँ पर होता नहीं है, बहुत हल्का सा वजन देखने को मिलेगा। और सरफेस टू एयर मिसाइल मतलब आप ज़मीन पर खड़े होकर हवा में इस मिसाइल को छोड़ सकते हो। कोई भी एक व्यक्ति, मतलब कोई अकेला व्यक्ति भी इसको चालू कर सकता है, इसको यूज़ कर सकता है, या फिर छोटा सा जो कोई ग्रुप होगा वो भी यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकता है। किसी एयरक्राफ्ट को डिस्ट्रॉय करने के लिए या किसी हेलीकॉप्टर को डिस्ट्रॉय करना है तो वहाँ पर इस मिसाइल का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या है आपको देखने को मिलेगा, ये मदद करेगा हमारे ट्रूप्स की एरियल अटैक से। उसके साथ साथ यहाँ पर एक बहुत अच्छा टारगेटिंग सिस्टम है, अगर कोई एयरक्राफ्ट नीचे उड़ रहा है तो यहाँ पर इस मिसाइल से उसको हिट किया जा सकता है। I hope आपको क्लियर हो चुका है। जो ये मनपड है इसको हम लोग शोल्डर फायर्ड बोलते हैं, मतलब आप कंधे पर रखकर लॉन्च कर सकते हो। साथ ही साथ ग्राउंड व्हीकल से भी या ट्राईपॉड होता है उससे जो स्टैंड होता है इसका, उससे भी लॉन्च किया जा सकता है। ठीक है, अगर हम लोग मैनपड के बारे में थोड़ा डिटेल से बात करें, इसके फीचर्स क्या क्या हैं। फीचर्स यहाँ पर यह है कि इसका जो वजन होता है वो 10 से 20 किलोग्राम्स के आसपास देखने को मिलता है और इसकी जो लंबाई होती है वो यहाँ पर 1.8 मीटर की होती है, इससे ज़्यादा देखने को मिलती नहीं है। प्लस जो लाइट वेट होता है, मतलब ज़्यादा वजन देखने को मिलेगा नहीं, क्योंकि अगर हम दूसरे वेपन सिस्टम के बारे में बात करें तो वो बहुत ज़्यादा भारी होते हैं। उन वेपन सिस्टम के कंपैरिजन में अगर हम लोग बात करें तो लाइट वेट से आपको ये देखने को मिल जाता है। आप ईजिली यहाँ पर इसको ऑपरेट कर सकते हो, एक अकेला सोल्जर भी यहाँ पर इसको आराम से चला सकता है। इस मनपड को ऑपरेट करने के लिए आपको ट्रेनिंग भी बहुत कम चाहिए होती है। प्लस यहाँ पर जो मनपड है इसकी जो मैक्सिमम रेंज होती है तो 8 किलोमीटर तक की रेंज का आप यहाँ पर ये इस मिसाइल सिस्टम को यूज़ कर सकते हो। प्लस यहाँ पर जो टारगेट है, अगर हम ऊंचाई के बारे में बात करें 4.5 किलोमीटर तक के टारगेट ऑल्टीट्यूड्स पे हम लोग यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं। जो ज़्यादातर मनपड है यहाँ पर ये फायर और फॉरगेट के गाइडेंस सिस्टम पर यूज़ किया जाता है, मतलब आपने मिसाइल सिस्टम यूज़ किया, आपने चलाया, चलाने के बाद उसको भूल जाओ, तो इस प्रकार का सिस्टम यहाँ पर यूज़ किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। प्लस ये जो मिसाइल है ये locked on the target object है, मतलब आपने टारगेट सेट किया, उसके ऊपर लॉक कर लिया, तो आपको ज़्यादा यहाँ पर कुछ करने की जरूरत है नहीं, आप यहाँ पर डायरेक्ट शूट करो और इसके बाद आपको कोई इतना ध्यान देना नहीं है। तो ये एक इफेक्टिव सिस्टम देखने को मिल जाता है। नाउ मैंने इसको क्यों लगाया, इसको इसलिए लगाया क्योंकि यहाँ पर एक मिसाइल सिस्टम है। यहाँ पर सिर्फ मैंने एक तरीके से थोड़ा फन के लिए लगा दिया था, भाई उल्टा है चला मत देना करके, लेकिन ये सीधा पकड़ा हुआ है इन्होंने, ठीक है, आप लोग देख पाओगे ये बिल्कुल सीधा है, उल्टा नहीं है, बस खाली मैंने फन के लिए थोड़ा सा ऐसे ही लगा दिया था। क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं। फिर अगर हम लोग बात करें क्या मनपड का नया इस्तेमाल हो रहा है, तो ऐसा नहीं है, बहुत लंबे समय पहले से हम लोग इन मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं। पहला जो मनपड है ये इंट्रोड्यूस किया गया था यूएस के थ्रू, ठीक है, और साथ ही साथ सोवियत यूनियन, मतलब जो यूएसएसआर हुआ करता था, बाद में टूटकर जो 15 देश बने, तो यहाँ पर इन्हीं के थ्रू सबसे पहली बार इस सिस्टम को बनाया गया था। लगभग 1960s की ये बात है।
प्लस और क्या बताया गया, रशिया और यूएस के जो ये सिस्टम है इनका इस्तेमाल भी हुआ है। कहां पर? जब वियतनाम वॉर चल रही थी तब इनका इस्तेमाल हुआ था। और भी बहुत सारे देश हैं जिन्होंने इस मनपड सिस्टम का इस्तेमाल किया है, जैसे आपको इंडिया देखने को मिलेगा, Pakistan, Germany, UK, Turkey, Israel, इन सब ने कहीं ना कहीं इन डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल किया है। तो इसी वजह से आर्टिकल हमारे लिए भी ये काफी इंपॉर्टेंट है। 2019 के अकॉर्डिंग बात करें तो 20 देशों ने मिलकर यहां पर यह मनपड को बनाया है। प्लस इन 20 देशों ने साथ मिलकर एक मिलियन से ज्यादा कुछ इस प्रकार के सिस्टम्स को बनाया है और एक्सपोर्ट के पर्पजेस के लिए बनाया है ताकि वो लोग एक्सपोर्ट कर सकें। प्लस अब ये जो वेरिएंट है इसके अंदर अलग अलग वेरिएंट्स होंगे। अब ऑब्वियसली बात है बहुत सारे वेरिएंट्स बहुत सारे देशों ने बना रखे हैं। अब इसमें बताओ कि कॉमन वेरिएंट कौन सा है, मतलब सबसे ज्यादा कौन सा वेरिएंट का यूज हुआ है। तो जो मोस्ट कॉमन वेरिएंट आपको देखने को मिलता है वो यूएस वाला है, जिसका हम लोग नाम जानते हैं स्टिंगर मिसाइल, जो कि अभी अभी खबर भी आपने पढ़ी है कि यहाँ यूक्रेन को ये वाली मिसाइल दी जा रही है। तो यूएस वाला सबसे ज्यादा कॉमन है। इसका वजन लगभग आपको 15 केजीज का देखने को मिलेगा, ठीक है, जो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये यूएस वाला ही है। तो इसका 15 किलोग्राम का वजन है और इसकी जो रेंज है वो 4800 मीटर्स की, यानी 4.8 किलोमीटर्स के आसपास की देखने को मिलेगी। जो भी लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट होगा उसको यहां पर ये उड़ा सकता है, ठीक है, यहां पर आप लोग देख पाओगे। उसके साथ साथ यहां पर क्या बताया गया कि इसके अंदर एक पैसिव गाइडेंस सिस्टम देखने को मिलेगा, जहां पर इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, मतलब हीट के पीछे जो हीट है, गर्म गर्मी की वजह से यहां पर क्या होता है, ये टारगेट को अपने एक तरीके से पकड़ता है। प्लस जो भी ये स्ट्रिंगर्स होता है इसको हम लोग, आपको ध्यान रखना है, इसको हम लोग दे रहे हैं यूक्रेन को, खासकर हम लोग नहीं, यूएस ने बनाया हुआ है, तो यूएस यहाँ पर यूक्रेन को दे रहा है। और भी यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज ने यहाँ पर अलग अलग सिस्टम्स को बना रखे हैं, तो आपको ध्यान रखना है। फिलहाल तो ये जो स्ट्रिंगर है ये आज के टाइम पर यूक्रेन को सेंड किया जा रहा है यूएस, जर्मनी, नेदरलैंड और डेनमार्क के थ्रू। नाउ अब हम बात करते हैं रशिया को लेकर। देखो ये जो स्टिंगर है ये अभी हमने समझा कि स्टिंगर तो यहाँ पर यूएस वाला है, लेकिन उसी प्रकार से रशिया का भी एक वेरिएंट है जो कि कॉमन वेरिएंट के अंदर आता है, जिसका इस्तेमाल सबसे ज्यादा होता है। तो रशिया वाला जो वेरिएंट है उसका नाम है इग्ला, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, इग्ला वाला वेरिएंट है रशिया का। अब यहाँ पर इग्ला का इस्तेमाल हुआ है कहां पर? इराक में इस्तेमाल हुआ है, जब यहाँ पर यूएस के थ्रू इराक में इन्वेड किया जा रहा था, 2003 की बात है, तब एक इस इग्ला का इस्तेमाल हुआ था। साथ ही साथ यहां पर और क्या बोला गया कि इसका इस्तेमाल हुआ था इंडिया के थ्रू भी, मतलब भारत ने भी इसी रशिया वाले इग्ला का इस्तेमाल किया है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और हमने कहां पे इस्तेमाल किया था? जब सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था तब वहां पर हम लोगों ने ऑपरेशन त्रिशूल शक्ति को चलाया था। तो ऑपरेशन त्रिशूल शक्ति 1992 में चला था, इसी ऑपरेशन के अंदर हम लोगों ने इग्ला इस मिसाइल सिस्टम का यूज किया था। ये आपको इग्ला मिसाइल सिस्टम देखने को मिलेगा जो कि काफी चर्चा में आज के टाइम पर देखने को मिल रहा है, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। तो ये तो कॉमन वेरिएंट के अंदर आपने यूएस के एक सिस्टम के बारे में जान लिया, दूसरा रशिया के एक सिस्टम के बारे में जान लिया। देन उसके बाद यहाँ पर हम स्वीडन वाले के बारे में बात करें तो स्वीडन ने भी आरबीएस सेवेंटी मैनपेड सीरीज को बनाया हुआ है।
प्लस चाइना का भी एक वर्जन है एफ एन सिक्स करके आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये आप देख पाओगे जो स्वीडन वाला आर बी एस सेवेंटी है वो आपको कुछ हैवी सा देखने को मिलेगा, जो कि ये आपको सामने नजर आ रहा है। ओके, क्लियर हुआ। नाउ आते हैं आज के नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। जो हमारे पास अगली न्यूज़ है ये बात करती है भारत के अंदर जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो है वो इंप्रूव हो गया है। तो डिस्कस करते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो क्या है, प्लस यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है खासकर जीएस पेपर टू के हेल्थ के पर्सपेक्टिव से। The Hindu का आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, maternal mortality ratio of India declines by ten points. News यहाँ पर क्या है कि भारत के अंदर जो एमएमआर है ये इंप्रूव हुआ है, ठीक है, मतलब जो यहाँ पर मदर की जान जा रही थी वो चीज़ें आज के टाइम पर कम हो चुकी हैं। तो 2017-19 में 103 के आसपास मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो आपको देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पर एक सौ, दो सौ, दो, दो हज़ार सत्रह से 2019 के बीच की बात है। तो इसी को कंपेयर करें हम लोग 2016-18 से, तो 2016 से 18 के बीच में 113 के आसपास का डेटा था, तो अभी यहाँ पर कम हुआ है, मतलब एमएमआर रेशियो हमारा इंप्रूव हुआ है। ये सारा डेटा किसने रिलीज किया? तो ये सारा डेटा मिला है हम लोग को रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के थ्रू। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के बारे में भी आपको लास्ट बताऊंगा, इंपॉर्टेंट बॉडी है। देखो इंडिया ने यहाँ पर सब कुछ सेट कर दिया है कि हम लोग अपने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करेंगे। नाउ जब हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं तो आप लोग को मालूम होगा हमने अपने सत्रह गोल को डिसाइड कर रखा है, 2030 तक हमें ये गोल अचीव करने हैं, जहां पर हमें एक अच्छा मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को मेंटेन करना है। हमने यहाँ पर डिसाइड किया है कि लगभग मान लो यहाँ पर कोई महिला यहाँ पर लग, मतलब लगभग आप कह सकते हो एक लाख बच्चों का जन्म हो रहा है 2030 तक, तो यहाँ पर जो मैटरनल डेथ है वो कम से कम होनी चाहिए, लगभग आप कह सकते हो एक लाख के ऊपर सत्तर मैटरनल डेथ जब आ जाएगा तो समझ लो हमने अपना टारगेट अचीव कर लिया है। अभी क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर जो मदर की डेथ है वो बहुत ज़्यादा मतलब उसमें हो रही है, बहुत ज़्यादा डेथ हो रही है, तो अभी हम लोग काफ़ी पीछे चल रहे हैं, ऐसा यहाँ पर बताया गया। अब इसी रिपोर्ट के एनालिसिस अगर हम लोग बात करें तो जो कंट्री है, कंट्री ने यहाँ पर एक तरीके से लगातार ये जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है ये कम होता हुआ नजर दिख रहा है, मतलब कि लगातार ये कम होता हुआ नजर आया है। अगर हम लोग बात करें 2014 से 16 के बीच में ये 130 के आसपास का था, फिर उसके बाद 2015 से 17 के बीच में ये 122 के आसपास का था, फिर 2016 से 18 के बीच में 113 का हुआ, 2017 से 19 में 103 का हुआ। तो लगातार यहाँ पर ये चीज़ें इंप्रूव होती हुई नजर आई हैं। नाउ कितने राज्य हैं जहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव कर लिया गया है? तो केरला आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर मतलब इतनी इतनी डेथ हुई है, बहुत कम हुई है। तो महाराष्ट्र है, केरला है, तेलंगाना है, तमिलनाडु आपको देखने को मिलेगा, आंध्र प्रदेश, झारखंड और गुजरात। उसके बाद यहाँ पर सरकारी डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो पांच राज्य ऐसे हैं यहाँ पर उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, पंजाब, बिहार, उड़ीसा, राजस्थान, जहां पर एमएमआर आपको 100 से 150 के बीच का देखने को मिलने वाला है। इतनी महिला की डेथ, इतनी माओ की डेथ यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जबकि यहाँ पर चार राज्य आपको ऐसे देखने को मिलेंगे, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, असम, जहां पर मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो और ज्यादा बड़ा है, डेढ़ सौ से भी ऊपर का आपको देखने को मिल जाएगा। ये डेटा आप लोग एक बार देख सकते हो। इस डेटा के अंदर आपको जो यहाँ पर हमारे महान भारत का मैप दिख रहा है, जहां पे आपको रेड पोर्शन दिख रहे हैं, यहाँ पर मतलब मैटरनल डेथ बहुत ज़्यादा हो रही है, लगभग एक लाख वेमेन में से लगभग 130 वेमेन की यहाँ पर जान जा रही है। उसके बाद जो ऑरेंज वाला एरियाज है यहाँ पर भी काफ़ी डेथ हो रही है।
ऐसा बताया जा रहा है। फिर उसके बाद यहाँ पर जो ये डार्क ब्लू वाले एरियाज है यहाँ पर बहुत लो डेथ हो रही हैं, और उसका जो ये लाइट ब्लू वाले एरियाज है यहाँ पर वेरी लो डेथ हो रही हैं। तो आप देख पाओगे यहाँ पर ये जो लास्ट वाली कंट्रीज, लाइट ब्लू वाली कंट्रीज हैं, ये बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही हैं। तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो क्या है? मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को हम लोग डिफाइन करते हैं नंबर ऑफ मैटरनल डेथ्स को, यानी कि माँ की यहाँ पर कितनी ज़्यादा जान जा रही है। लगभग यहाँ पर आप देख पाओगे ये हम लोग डेटा देते हैं एक लाख में से हम लोग यहाँ पर इसको काउंट करते हैं कि यहाँ एक लाख में से कितने यहाँ पर मदर की डेथ हुई है, उसको लेकर हम लोग मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को काउंट करते हैं। नाउ ये जो सारा डेटा है ये रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने जारी किया है। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के बारे में भी आप लोगों को जानना होगा। ये जो बॉडी है ये basically ministry of home affairs के अंडर में आती है, ध्यान रखना इसके बारे में। साथ ही साथ यहाँ पर पॉपुलेशन जो सेंसस होता है, जो हमारी जनगणना होती है, उसके उसको कंडक्ट करती है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन ऑफ बर्थ और डेथ हो रहा है, यानी कि हमारे देश में कौन जन्म ले रहा है, कौन यहाँ पर डेथ हो रहा है किसी की, वो सारी चीज़ें यहाँ पर ये देखती है, उसको मॉनिटर करती है। और साथ साथ यहाँ पर जो भी ये एस्टिमेट वगैरह भी हम लोग को देती है फर्टिलिटी और मोर्टेलिटी रेशियो को लेकर, यहाँ पर सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम का यूज़ किया जाता है। सैंपल रजिस्ट्रेशन सिस्टम जो है एक सबसे बड़ा डेमोग्राफिक सैंपल सर्वे माना जाता है हमारे पूरे देश का, जिसका इस्तेमाल करके हम लोग यहाँ पर ये डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। तो आपसे क्वेश्चन बन जाए, register registrar general of India कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आता है, इसको जरूर ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर अब कुछ भी नहीं है, ये कुछ आर्टिकल्स थे। आई होप आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हुआ है। क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। ये मुझे स्लाइड थोड़ी सी पहले लगानी चाहिए थी। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन तैयार हुए हैं, क्वेश्चन क्या क्या है हम लोग उसको देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपका बनता है, देखो आपने अगर वीडियो को अच्छे से सुन लिया तो आप डेफिनेटली इन क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट कर पाओगे। जो वर्ल्ड स्लीप डे 2022 है, ठीक है, यहाँ पर जो लोग हैं वो यहाँ पर दुनिया भर में इस वर्ल्ड स्लीप डे को सेलिब्रेट करते हैं। मार्च के महीने में तीसरे फ्राइडे में इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। तो 2022 में ये कौन से तारीख को पड़ा है, आपको वो तारीख बतानी है। अगला क्वेश्चन, जो फॉस्फोरस है ये कलरलेस व्हाइट और येलो कलर का भी देखने को मिलता है, तो ये ट्रू है या फॉल्स है, आपको येस और नो में इसका आंसर देना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर बोलता है, जो सिक्किम गवर्नमेंट है, सिक्किम की सरकार, इन्होंने अनाउंस किया एक स्कीम के बारे में जहां पर ये वेंडिंग मशीन्स लगाने वाले हैं, सैनिटरी नैपकिन्स यहाँ पर देने वाले हैं गर्ल्स को, स्कूल गर्ल्स को। तो यहाँ पर इस स्कीम का नाम क्या है, उस स्कीम का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, जो ये इग्ला मैनपैड आपको देखने को मिलेगा, यानी कि वही मैन पोर्टेबल जो डिफेंस सिस्टम है, तो यहाँ पर ये जो इग्ला वाला सिस्टम है इसका यूज भारत ने किया था 1992 में, सियाचिन कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था तब, तब भारत ने एक ऑपरेशन लगाया था, एक ऑपरेशन चालू किया था, तभी उसी ऑपरेशन के दौरान हमने यहाँ पर इस पोर्टेबल सिस्टम का यूज किया था। उस ऑपरेशन का नाम क्या है, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको उस ऑपरेशन का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि भारत का जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो आपको देखने को मिलेगा, ये यहाँ पर इंप्रूव हुआ है, 103 तक हो चुका है 2017-19 के अंदर, ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है। ये सारा जो भी मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को लेकर डेटा है वो कौन से बॉडी ने पब्लिश किया है, उस बॉडी का नाम बताना है। प्लस वो जो आखिरी क्वेश्चन है वो भी इसी से रिलेटेड है, ये जो बॉडी जिसने यहाँ पर ये डेटा लिखा है वो बॉडी कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, उस मिनिस्ट्री का नाम भी आपको नीचे कॉमेंट सेक्शन बताना है।
आई होप आप सभी लोग यहाँ पर इसको अच्छे से सॉल्व कर पाओगे। अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा है तो यहाँ पर डेफिनेटली ये सॉल्व हो जाएंगे। इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स मैंने आगे आपको प्रोवाइड करवा दिए हैं। चाहो तो आप लोग यहाँ पर इन क्वेश्चंस को देख सकते हो, बट यहाँ पर खुद अटेम्प्ट करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। नाउ इसी के साथ करेंगे हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद, और साथ ही साथ हैप्पी होली वंस अगेन।